हेलो एबरीवाइन वेलकम टू अवर चैनल दी एक्जाम हेलपर जैसा कि आपको पताए कि हम एमर्स एक्जाम की तैयारी कर रहे हैं मैं हमेशा आपको मैट्स पढ़ाने के लिए इस चैनल पर प्रोवाइड होता हूं मैंने सारे के सारे टॉपिक आपको कम्प्लीट लगब ल मॉक आज मैं कम्प्लीट करवा रहा हूं 2nd March 1st शिक् uneasy का किंदरे वि dikk पेपर करवाया था और मैं कंड़क करने वाला है इसलिए 99%, 900 नहीं बोलता है जहां तक मुझे है मेरा experience है लग रहा है कि यही वाले questions आपको देखने को मिलेंगे exam में तो please इन mock को जरूर दिखिएगा ठीक है चलो आपको पता है कि first वाला भी मैंने करवा दिया था first marks का second shift का वेपर first mark का first shift का भी paper मैंने करवा दिया था राउल सर्ण ने आपको computer के paper कर रहे है computer classes भी चल रही है ठीक है यह मारे cutoff क्या हो सकती है सेफिसकोर वो भी आपको बता है मेरे दवरा classes आपको कहां पर मिलती है the exam helper g के channel में जो हमारा second channel है काफी अच्छा response है बहुत बच्चों को पसंद आता है कि हाँ rapid revision करा देते हो बहुत पर यह आप भी जा करके lab उठा सकते हैं चलिए बिना किसी दरी के मैं next चलता हूं और मैं करता हूं paper solve आपको पूरा कपूरा अच्छे से बताऊंगा पिछले वीडियो में थोड़ी सी speed तेज हो गई थी sorry बच्चा उसके लिए मैं वहां भी मामिता हूं आपसे और जो की थ exam helper जीके और हमारे दो चैनल है आप telegram join कर लिए चैनल को subscribe कर लिए बिना किसी दरी के मैं match के session के उपर चलता हूं और आपको ले करके चलता हूं पीज नमबर तो मुझे पता नहीं कि कौन सारा इपर देखते हैं और मैं आपको जल्दी से scroll कर लेता है ना जल्दी से scroll करके ले करके चलता हूं हमारे मैट्स के session के उपर मैट्स के portion के उपर देखी हमारे सबसे पहले mathematics के portion में क्या कह रखा है यह देखिए पांच बटे साथ 35 divided by 12 divided by 228 divided by 9 अब देखो फटा-फट से मैं इसको कर देता हूं solve आपको पता होगा simplification का portion है of का मतलब होता है multiply 35 divided by 12 जब आपको पता है कि यह दिवाइड में होता है तो multiply होकर के पलट जाता है ठीक है ना तो 28 यहां से हो जाएगा divided by 7 divided by 7 divided by 56 ओके अब चलिए हम इसको solve कर लेते हैं यहां से गया यह पांच बार और फिर उसके बाद और कुछ कट रहा है आप बोलिए बोलिए यह तीन बार यह चार बार ठीक है बच्चा जब हम इसको solve करेंगे 25 पांच मुल्टीबलाब पांच 25 तिया 75 पिचत्तर डिवाइड साथ 56 क्या आपको मैंने यह वाली चीज सॉल्ट करान सिखाई थी मैंने बोला था बेस बराबर कर लेना तो बेस बराबर कर लिया बेस बराबर करा तो अपने पास 75 माइनस 14 डिवाइड बाए एक सो बारा जब अपन 75 में से 14 माइनस करेंगे तो आप बोलोंगे सर 61 क्या बात समझ में आई गया यह थोड़ा सा हम रिवीजन यहां पर मैं रिवीजन क्लासेज नहीं देता है यहां पर मैं कोशन को सॉल्ट कराने का एक ही बैस मेथड बताता हूं गि आप इससे सॉल्ट कर सकते हो ठीक है न किसी और को दो-तीन मेथड आते हैं नहीं मैं तो प बड़ा इतना बड़ा है पर मैं आपके लिए सॉल्ट करूंगा ठीक है ना क्योंकि कमेंट आ रहा था कि सर कोशन मत चुड़वाईए चाहे वीडियो पांतस मिनट लंबा हो जाए पर आप चुड़वाईए मत तो मैं सॉल्ट करा के बताता हूं बच्छा पर मैं स्टैप थोड़ी सी काटूंगा आपको बोल करके बता दूगा देखो बच्छा ऐसे कोशन को सॉल्ट करने के लिए सबसे पहले करना पड़ता है अपने को रैशनलाइजेशन तो सबसे पहले रैशनलाइजेशन का मतलब क्या होता है जब आप इसको सॉल्ट करोगे यहां से तो हम rationalize कर देते हैं यहां से अपने solve किया minus two by three plus divided by आपको पता होगा sign जो है यहां पर इससे पलट करके sign हो जाता है और इसको rationalize कर लेते हैं बहुत लोगों को यह बात पता होगी मैं जल्दी से इसको कर देता हूँ solve सबको पता होगा कि a minus b और a plus b की form बनती है तो आप इसको direct solve कर सकते है a square minus b square a square minus b square करूँगा तो इसको जब मैं solve करूँगा पूरे को आप घर पर बैठ करके solve कर लेना चुकि यहां पर time लगता है तो मैं आपको direct solve करके बता जाता हूँ नो नो का square नो तीन का square नो नो multiply by 2 equals to 18 minus अगर इसको अपन solve करेंगे तो 4 4 multiply by 3 equals to 12 तो नीचे तो मेरे पास बच्चा इसको सिर्फ इसको solve करने पर नीचे बनेगा 6 अब उपर को solve कर लेता है उपर से जब आप इसकी multiplication करोगे तो यहां से multiply करने पर कितना है दो दो नहीं 4 दो दो multiply by 3 equals to 6 प्लस करोगे आप root इसी कोई वापिस यहां multiply करना पड़ेगा root 2 को root 3 से multiply करेंगे 2 root 6 क्या इतनी बात समझ में आप बोलोगे सर समझ में आई चलो आगे चलते हैं फिर उसके बाद root 3 को multiply करेंगे तो प्लस करेंगे कितना root 3 बताओ बताओ जल्दी से ये 3 root 6 फिर उसके बाद आप plus करोगे इसको multiply करेंगे तो कितना हो जाएगा आप बोलोगे सर 6 जब मैं इसको पूरे को solve करूँगा तो बच्चा आपके पास आएगा 12 plus 12 plus 5 root 6 divided by 6 क्या इतना clear आप बोलोगे सर ये portion तो clear हो गया अब इस portion को clear करते हैं बच्चा देखो minus करके जब आप इसको solve करोगे वही same का same rationalization करना पड़ेगा तो आप जब इसका rationalization करोगे तो इससे उल्टे sign को अपन को वह करना पड़ता है minus minus करके जब आप इसको rationalize करोगे तो वापिस वही a plus b a minus b की form बनी है वापिस solve करो a square plus a square minus b square a square minus b square करो जल्दी से बच्चा जल्दी से बच्चा जिसको कम समाज में आ रहा है बच्चा यह वाला मौक है मैं क्या करूं अगर आपको यह चीज़ समझ में नहीं आयती तो ठीक है ना यहाँ पर मैं question को solve करके बता रहा हूं तो इसको solve करेंगे कितना आएगा तीन का square बत तो हम जब इसको solve करेंगे तो आपके नीचे वाला जो portion होगा सिर्फ मैं अभी नीचे वाले की बात कर रहा हूं नीचे वाला बन जाएगा सर कितना नीचे वाला बन जाएगा तीन अब इसको solve कर लो अगर इसको solve करोगे तो आपके पास a minus b का whole square बनेगा क्या a minus b के whole square को solve क किया जा सकता है आप करके बताओ जल्दी से मैंने बोला भी करके बताता हूं देखो solve करने का तरीका a square minus b square इसका square किया कितना आया 9 आया प्लस इसका square किया कितना आया 6 आया माइनस करेंगे 2ab माइनस करेंगे 2ab तो 6 root 6 आ गया अब आप बोलोगे हा सर समझ में आ गया तो 15 minus 6 root 6 divided by 3 क्या base बराबर करना पड़ेगा बच्चा यहाँ पर 6 है यहाँ पर 2 है तो 2 से multiply कर दूँ उपर नीचे आप बोलोगे सर सही है पूरा solve किया तो यहाँ पर step लिख देता हूँ final 5 root 6 divided by 6 minus जब अपने इसको solve किया 30 minus 12 root 6 divided by 6 इतना solve करना पड़ेगा बच्चा इसलिए मैं बोलता हूँ कि ऐसे questions को अगर time नहीं है तो skip कर दो ज्यादा बेटर रहेगा ठीके न बच्चा चलो अब यह जो final step आईए इसको मैं solve कर देता हूँ आपका answer आ जाएगा देखो कैसे solve करेंगे यहाँ पर अपने बच्चा जग माइनस का आपके पास आजाएगा 18 और प्लस आजाएगा 17 रूट 6 divided by 6 अब समझना बच्चा इस बात को बहुत अच्छे से समझना यह वैल्यू जो है ना बच्चा A प्लस B के रूट के बराबर है अब बच्चा समझो क्या A की वैल्यू इसको 6 से डिवाइड तो करो अलग A के बराबर क्या आजाएगा 17 divided by 6 जिन्होंने यह चीज पढ़ रखे ना थोड़ी बहुत उसको सब समझ में आ रहा होगा कि मैं क्या कर रहा हूं कैसे कर रहा हूं सब समझ में आ रहा होगा तो बच्चा हमारे पास A की वैल्यू क्या ही माइनस 3 यह रद दो अगर A को माइन यह कोर् Ti आखा की लोग बोल रहेते करदा.. क इतना करना पड़ेगा कोई शॉट नहीं है कोई कश भी करना पड़ेगा इतना तबी कना तो यह टो और बोलो बस चलो फिर उसके बाद अरे गुस्सा नहीं करता मैं मैं तो मजाग कर रहा हूं यार मैं बताता हूं तुमसे पहले मैं सारी चीज़ों को प्रिपेर करके आता हूं और एक अच्छा टीचर वही होता है जो अपने आपको आज भी बिजी रखे पढ़ने में ठीक है बच्छा यह वाली लाइन इंपोर्टेंट है जब सब में शेश्वल बराबर आता है तो आपको क्या करना पड़ता है बच्छा इनका अंतर ले करके इनका सीएफ निकालना पड़ता है सबसे पहले इन दोनों का अंतर निकालो 1917 को 1352 से माइनस करो कितना आएगा बच्छा यहाँ पर आजाएगा अपना पांच यहाँ पर आजाएगा ग्यारा पंडित 565 ठीक है ना इसका सबसे पहले 565 आया अब बच्छा समझना 1917 और इन दोनों का अंतर बचाओ जल्डी से बच्छा बता दो है रे कोई बात नहीं देखो सर बोलोगे आप यह 708 तो पूरा का पूरा आ गया और यहां से यह 83 एक्स्ट्रा आया जिनको नहीं समझ में आ रहा थोड़ा सा अच्छे से कोशिश करो बच्छा यह 708 तो अलग और 135 वापिस आ जाएगा तो 1356 अब अच्छा इन तीनों का अपने को SCF ले लेना है जब आप SCF लोगे तो इसका SCF आएगा 113 सॉल्व करके देख लेना मैं SCF की क्लास के अंदर भी बता दूंगा method easy सा होता है यह 700 एक्राण में डिवाइड करना होता है 565 को ठीक है ना सबसे पहले 565 को डिवाइड करोगे तो 565 एक बार जाएगा कितना है 226 या तो 226 हो सकता है या फिर और कुछ हो सकता है तो 565 को ज 13 और यह आएगा 13 या 13 हो सकता है या इसका कोई ना कोई multiple होगा तो 100% 113 ही हमारा answer होगा चेक कर ले ना घर पर बैठ कर गे ठीक है तो SCF अपना कितना है या 113 तो यही पूछा था कि SCF में X के अंकों का योग कितना होगा ठीक है ना X के अंकों का योग तो बच्छा तीन ए एक और एक तीन एक और एक जब अपन लेंगे तो यह कितना आजाएगा पांच खतम इनका तीनों का SCF लेना पड़ता है डायरेक्ट कोशन के अंदर मैं जब LCM SCF पढ़ाऊंगा ऐसा कोशन जरूर करवाऊंगा आप देख लेना ठीक है आगे चलते है solution के ओपर देखो बट मैं यह करवाने वाला था पर वो पता नहीं कहां से गया हो गया तो समझो ऐसे कोशन को कैसे solve करते हैं बच्चा यहाँ पर कोई भी divisibility नहीं लगेगी कोई भी divisibility नहीं लगेगी यहाँ पर direct answer आप निकाल ही नहीं सकते basic ही लगाना पड़ेगा और basic क्या होता है बच्च नहीं कर सकते basic से solve करना पड़ेगा बच्चा अब देखो समझो इसको अगर अपन solve करेंगे 231 मतलब यह जो संख्या है यह 231 से divisible और यहां तक अपने को पहुंचना है तो बच्चा मैं आपको क्या समझाने के कोशिश करता हूं बात को समझो देखो अगर मैं 231 में 2 0 और जोड़ दूं पास ही पहुंचना है ना चपन सो वावन सो 600 के सम्तिंग पहुंचना है तो आप पहुंच जाओ कोई बात नहीं इसको मल्टिप्लाय करो 2 से तो आप बोलोगे सर इतनी संख्या तो 231 से डिवाइड होती इतना मेरे को पता है आपने बोला सर डिरेक्ट 3 क्यो मल्टिप्लाय नहीं किया अरे बच्छा तीन अगर मल्टिप्लाय करते तो भाई साब वह 6900 पहुंच जाता 69000 पहुंच जाता क्या 69000 के बराबर है आप बोलोगे नहीं सर अब आप बोलोगे सर एक जिरू और कम कर लो इससे मैंने बोला हां यार आप तो विशार होगे हो य यार इसके बार पहुंच रहें तो आप बोलोगे सर देख लो एक बार करके तो मैंने बोला चार से मल्टिप्लाय करो इसको चार डिवाइड़ पैर चार एकम चार एकम नहीं चार तीया बारा बारा का दो हासिल गए एक चार तुनी आट और एक नौ 9240 आप करो इसको चार चार और यह कितना आया पचपन आप बोलोगे नहीं सही यह तो जादा हो गया इस पर मत जाओ इसका मतलब सर यहाँ पर जो इसकी वैल्यू होएगी वो तीन से मल्टिप्लाय करना पड़ेगा तब जाकर कि आप इसके पास पहुंचोगे चलो बच्छा पास पहुंच जाते है तीन बराबर तीन से करोगे कितना आएगा बच्छा 69, 330 यह यह आएगा ठीक है ना जब इसको जोड़ा तो अपने पास कितना आया 11 प्लस 1, 6, 6, 12 और 53 बच्छा यह जो है ना यह सबसे नजदीक की वैल्यू है अब आप बोलोगे सर यह भी पास हो रहा है पार हो रहा है य कैसे solve कर रहो तो बच्छा इसका और कोई solution नहीं है मैं चाहता तो रट करके आपको answer बता देता कि इतने से multiply करो बट आपको यह काम करना पड़ेगा इसका भी कोई solution नहीं है multiply करो बच्छा कितना आएगा च्यालिस सो बीस च्यालिस सो बीस आया दो और यह हो गया आठ यह हो गया पचास पचास अजार आठ सो बीस जो है बच्छा एक ऐसी संख्या है जो 231 से divide है और पास पहुचना है चलो और पास पहुचते है 231 multiply by 6 6 करेंगे पास आजाएंगे क्या करके देखो भाई कोई solution नहीं है ऐसे रोने वाली बात नहीं है ये question आएगा ऐसा question आएगा और आपको calculation करनी पड़ेगी one of the best paper बनाया था KBS ने अपनी history के अंदर ये वाला mathematics का computer भी बहुत आसान थी reasoning भी बहुत आसान थी और सब कुछ आसान था जीके को छोड़ करके और मैस आसू आ गए थे बन्दों के एक एगंटा तो मैस में लग दिया था बच्चों का ठीक है ना 6 multiply by 2 12 और 1 13 तो 1386 क्या 1386 कर सकते हैं अपन आप बोलो के sir 1386 6 0 तो हसिल का एक यह आगया अपने पास कितना तीन और च्छह है दो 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 छैसो के बार पहुंचना है ना आप बोलोगे sir यह भी satisfied नहीं हो रहा तो बच्चा और करना पड़ेगा मैं क्या करूँ रच कर यह नहीं आता मैं तुम्हारे सामने ही solve करता हूं इतना टाइम इस question को देना पड़ेगा ठीक है ना फिर क्या कर सकते हो बचा और क्या कर सकते हो तुम साथ से कर सकते हो साथ से करो एक uh साथ से गरोगे तो साथ सो साथ वक्यों साथ 21ग दो सौनी चौदा और सोलह सो 74गा आएगा आप बोलो कि सर सोलह सो 74 भी मेरे हैसाबसे दिक्ट करेगा जो कि 6 और त्यत् Parr का एक ये 52 25tain Also 17 ये अदन और भे चुम्हों आठ और ये 6 और चुम्हों और या negative अब आड़ तरी जो वैलिए ना बच्चा ये है आप तुम बोलो कि इसका क्या तरीका है आप बोलोगे ईसका और कोई तरीका नहीं है जो आपने बता है वही है मैं क्या इसलिए वोलता हूसं के ऐसे से को होटा करना अगर कुछ मैं पर्तिकुलर बता लूग का चलो ना एक्स की वैल्यू कितने आगे बच्चा अब समझ में आगे च्छे और वाई की वैल्यू आ गया आठ और कोई तरीका नहीं है बूल जाएगे कुछ भी तरीका नहीं है यही तरीका है एक मात्र चैंड अब इसको सॉल्व करना है चैंड चार चौबेस प्लस उसके बाद कि मस्ट कोशन नहीं कोई गयाप कर देगा चलो ऐसा नहीं होता कि पूरा का पूरा पेपर डिफिकल्ट आता है पूरा नहीं आता और भी दिखो यह सिंपल कोशन है जब अपन रूट 6.25 को सॉल्व करेंगे तो 2.5 आता है मल्टिप्लाइब है तीन माइनस इसको सॉल्व करो गया 1.5 multiply by 3 by 2 अब सॉल्व करो ना बच्चा 7.5 माइनस जब अपन इसको सॉल्व करेंगे तो 0.75 को 3 से किया 2.25 जब अपन 2.2 को माइनस करेंगे इससे तो हमारे पास 5.25 आजाएगा बात खता हूं कई कोशन बहुत इसी हैं कई कोशन डिफिकल्ट हैं ऐसे ही सैट बनता है मैं तो तुमको पहले ही बोला था ये बात ठीक है ना और देखो ये वाला कोशन क्या मैंने एलिक क्या तुम ये बात बता दू मैंने percentage में इस टाइप का कोशन नहीं कर राया हर कोई बच्चा बोलेगा वहकाल सीरीज में ये कोशन कर रखा है कैसे 40% ये बोला है एक विध् 50% लड़किया तो 60% लड़किया जब पन इसको रेशो में convert करेंगे तो दो अनुपात तीन आएगा 45% तो बच्चा इसमें लड़के पास हुआ है और लड़किया इसमें पास हुई है 60 अब क्या मैंने तुमको ये बात पताई नहीं थी जरह मुझे बताओ जब मैंने इसको बोला था कि इसको break percentage break method क्या मैंने आपको समझाया नहीं बच्चा direct करने के लिए 15 extra है मतलब 45% तो बच्चा आए गई आएगा और देख लेते हैं 15 multiply by 2 कितना आया बच्चा 30 आया 30 को हम particular हर एक में equal में divide करेंगे तो 2 और 5 से divide किया तो 6% मतलब 6% आप add कर दो sir 51% इसका answer आ ज अगर आप fail वालों का निकालोगे तो बच्चा 100% past थे यह मैंने तुमको तब भी बताया था जब मैंने तुमको यह बहुत बार समझाया था बच्चा की 100% हमेशा past plus fail होंगे जब भी आप minus करोगे तो fail यह आएगा fail percent कितना है यह 49% fail percent अपने को 49% दे रखा है कितने के equal आप बोलोगे 196 के equal जब अपन इसको solve करेंगे तो कितनी बार जाएगा चार बार जाएगा तो 400 बच्चे आपके पास available थे तो x कमान चार्ट बार जाएगा question देखो क्या कह रहा है 200 का x plus 10% यदि 180 के x percent से 33 से एक बटे तीन अधिक है तो बताइए इसकी value क्या होगी solve कर लेते हैं बच्चा बता रखा है यह वाला 200 का x plus 10% बोल रखा है बच्चा 200 का x plus 10% यदि 180 के इत्ते से जादा है तो बच्चा बराबर करके क्या मैं 180 का 10% multiply by 3 के कर सकता हूं आप बोलोगे बिल्कुल सर कर सकते हो क्योंकि यह इतना जादा है 33 की value कितनी होती है 33 एक बटा 3 की एक बटा 3 आप बोलोगे सर अगर कोई value इससे इतनी जादा है ना तो इसका मतलब वो 4 बटे 3 है यह वाला मैंने बोला बताया था आपको इसको बढ़ा करके ल को इस मौक के अंदर यह मत सोचिए कि अभी हमार को सर पूरा का पूरा basic से solve करके बताएंगे एक एक चीज बचा यह आपकी revision के लिए है कई लोग बोल देते हैं कि सर समझ में नहीं आ रहा समझ में नहीं आ रहा बचा मैं कैसे समझा हूं जो class मैं आपको दे रहा हूं vocal series के अदर वो जाकर के देखो 10x प्लस 10x प्लस 100 परसंटेज यहां से बेटाएं यह जो परसंटेज है यह परसंटेज कट जाएगा 100 बराबर 9x multiply by 4 by 3 करोगे तो यह कितना आ जाएगा 3 आ जाएगा यहां से बच्चा यह 10x आएगा और बराबर करेंगे यह 12x आएगा जब अप बराबर 2x और 2x को solve किया तो 50 इसका मतलब x की जो value है बच्चा 50% है बस सर आप बोलोगे खतम हो गया सर कोशन x की value अगर 50 है तो यही पर ही तो रखनी है 4 multiply by 50 प्लस 10 का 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 होता है multiply और x x कितना है 50 50-10 बराबर 40 40% आगे solve करो बच्चा कितना हैगा 200-210 का 40% का मतलब 2x5 2x5 का मतलब हो जाएगा 42 multiply by 2 equals to 84 करेक्ट तंस क्या इतना अच्छे से कोई बताएगा किया तूरा मौक के अंदर भी solve करना पड़ है चलो बच्चा next question हमारे पास है next question देखो क्या बोला है नीरू ने 39 kg चीनी 1589.50 रुपेगी खरीदी 9 kg अब देखो य मैं profit and loss करूँगा ऐसे question करवा दूँगा आपको tension not मैं क्या समझाने की कोशिश कर रहा था देखो बच्चा इस question को आप basic से solve करना ज्यादा असान रहेगा देखो वह क्या बोला 39 kg चीनी खरीदी अब 39 खरीदी तो 39 यह बेचेगा सबसे पहले यह समझना 9 kg चीनी का फायदा होता है विक्रे मुल्य पर अब यह समझने वाली बात है अब बच्चा एक बात बताओ 39 kg अगर हमको लाव हो रहा है न बच्चा लाव केसे होता है SP में से CP माइनस करते हैं तो बच्चा 49 kg का जो SP है अगर मैं इस में से माइनस कर दूं 49 kg के CP में से तो आपके पास profit कितने के बराबर आएगा 9 kg चीनी SP के बराबर क्या इतनी बात समझ में आप बोलोगे सर समझ में आई जब मैं इसको solve करूंगा तो बच्चा SP को यहाँ पर लेकर के आजाओं तो आप बोलोगे सर 30 SP हो जाएगा और 39 CP हो जाएगा क्या मैंने आपको ratio लेना सिखाया था आप बोलोग 795 0 में उसने वो खरीदी थी खरीदने का ratio कितना दे रखा है 10 बेचने का ratio कितना है 13 अब आप समझोगे आप बोलोगे सर उसने बोला है कि 1 kg चीनी का प्राइस तो बचा total चीनी खरीदी कितनी थी आप बोलोगे सर 39 तो total का divide लगा रहेते हैं तो 1 kg चीनी का प्राइस और इसको एक 0 से एक 0 कटेगा 300 इसमें 300 का divide करोगे तो I think 5 to 6 5 answer आ रहा होगा चेक कर ले ना ठीक है ना एक बार 5 to 6 5 यह answer आ रहा होगा कोई गडबड हो तो मुझे बता देना best मेरा काम है यहाँ पर question को best तरीका बताना कि इस तरीके से इसको solve कर सकते तो यह best तरीका है ठीक सो में किसी मेच को 9000 के स्तान पर 72 सो में बेचने पर दुकानदार की हानी परसंट 9-6% अधिक हो जाती है क्या बच्चा यही कहना चाहरा है कि इन दोनों का अंतर जो है 1800 है और यही जो है यही extra percent बनी है मतलब व्रदी extra हो गई ना तो हमारे को इसको solve कर लेना यह आ जाएग उसको भी मैं बता देता हूं कि यही ऐसे solve होगा अब बच्चा क्या मैंने यह सेम टाइप का आपको question करा नहीं रखा वोकाल सीरी वाले एक बार बता देना यारग बस एक बार comment लिख देना कि हां यह वोकाल सीरीच के अंदर करा रखा है क्या मैंने आपको बताया नहीं कि B देखो 45 हो की एक राशी को A, B और C इस प्रकार बाढ़ते हैं कि B का जो भाग है और A और C के सहयुक्त भाग का अनुपा दो अनुपा साथ है तो बच्चा क्या यहीं कहना चाहरा है कि B बराबर 2 है और A प्लस C जो है 11 है दूसरा पढ़ो फिर उसके बार यह बोल रहा है कि और A और B के सहयुक्त भाग का C का भाग जो है 11 अनुपा 4 है तो A प्लस B divided by C equals to 11 अनुपा 4 है क्या यहीं कहना चाहरा है आप बोलोगे सर बिल्कुल बचा मैंने क्या आपको यह solve करना नहीं सिखाया सेम का सेम कोशन कि इन दोनों को add करके यहाँ पर आपको 13 बनाना है और इ इनको भूल जाओ अब आपको इसको 15 15 से multiply करना है तो आप बोलोगे सर यह 30 आ गया और इन दोनों के multiplication कर लेना कोई दिक्कत नहीं सर है न कोई बात नहीं आप परशान मत हो इसको अगर अपन 13 से multiply करेंगे नीचे वाले को भी 13 से multiply करेंगे तो C की value आएगी 52 अब बच्चा क आप B की value direct आपकी 30 आई आप बोलोगे सर हां 30 आई है इसको multiply करने पर क्या C की value 13 multiply आप बोलोगे सर बिल्कुल आई है तो A जो है बट्टा बच्चा 15 multiply ग्यारा 165 A plus B plus C था तो क्या direct minus करने पर आजाएगा आप बोलोगे सर हां आ जाएगा अब आ जाएगा तो solve करके बता द अच्छा 13 से multiply करने पड़ेगा 195 एड करूं कितना हैगा जल्दी से बताओ आप बोलोगे सर 82 82 यहां से minus करेंगे कितना हैगा 3 और यह 113 तो 113 किसकी value आ गई किसकी आगे बताओ जल्दी से नहीं बता रहे नहीं बता रहे गया 113 किसकी value आगे कुछ गडबड कर दी क्या मैं तो मैं बोल रहा हूं बचा तुमको बात समझाने की कोशिश करता हूं कि कुछ भी हो सकता है ठीक है ना अगर एक बार अगर तुमने कोशन को थोड़ा सा भी गलत पढ़ लिया गलत उतार लिया तो बड़ी problem होगी बच्चा बड़ी problem होगी ठीक है ना चलो वापिस करते है शॉल फटार फट से फटार फट वाइल करेंगे दो पट्टि सात है यहां पराया नौ यहां पराया पंदरा अब इसको करो multiply किसे करेंगे बताओ पांस से और यहां पर multiply करेंगे तीन से आप बोलोगे सर हाँ total बराबर हो गया तो यहां से भी पांस से multiply यहां से भी पांस से multiply यहां से तीन से multiply यहां से तीन से multiply इसको दुनों को multiply किया तो कितना आया b आगया सर 10, c आगया कितना तीन मल्टिप्लाइब है चार कितना बारा और ए बराबर कितना आया अरे सर इतना टेंशन के लेते हो यहां से माइनस कर लो 45 टोटल है उसमें से अगर 10 और 12 जोड़ करके माइनस किया तो 23 आ गया खताम अब पताओ उसने पूछा क्या है एक आमान पूछा है ए 4500 के बर बर वैल्यू 45 है टोटल 45 आया था एक की वैल्यू 100 के बराबर तो 23 की वैल्यू 2300 के बराबर खताम यह option है क्या सेम का सेम कोशन कराया था प्लीज कमेंट करके जरूर बताना ठीक है न क्या सेम का सेम कोशन मैंने करवा दिया क्या मैं यह वाला कोशन आपके भरों से छोड़ सकता हूँ नहीं तो ठीक है भई करा देता हूँ और क्या बरूँ चलो किसी बटुए में 10,300 रूपए की धनराशी केवल 100 रूपए 50 रूपए 200 रूपए के नोटों में रखी गई यदि इन नोटों की संख्या 8,3 और 4 है तो बताओ 50 रूपए के नोटों की संख्या कितनी हो 100 रूपए के तो आप बोलोगे सर 800 रूपए हो गए ठीक है तीन नोट है 50 रूपए के तो रूपए कितने हो गए 150 फिर उसके बाद 4 multiply by 20 करेंगे तो अपने पास हो गया 80 आप बोलोगे सर यह जो है ना यह value का ratio है value का मतलब money का ratio है total किया कितना आएगा बताओ जल्दी से ब 100 के बराबर कोशन में पूछा है 50 रूपए के नोट तो 50 रूपए के नोट की value की मान कितना है 15 अगर एक यूनिट की value 100 तो 15 यूनिट की value फंद्रा सो फंद्रा सो यह अपना answer होएगा best approach बता रहा हूं जैसे मैं paper में solve करता वैसी आपको समझा रहा हूं चलते है next question के उपर next question क्या बोला है क्या same का same vocal series के अंदर बता दो यार vocal series वालों बता दो ठीके ना आप बोलोगे सर बार बार एक ही चीज़ को बोलते हो एक कमेंट पड़ रहा था मैं वो बार बार repeat करोगे एक ही बात को तो irritation होती है बचा irritation आपको जब होगी जब आपका list में नाम नहीं आए a b c equals to 45 kg फिर उसके बाद a plus b equals to 40 फिर उसके बाद आएगा आपके पास c plus a कमान 43 मैंने बताया था अगर यह उसात है बटता तो बचा इनको आप convert कर लिया करो exact value में तो 3 बंद है तीनों से multiply आगिया 135 दो बंद है दो से multiply आगिया 80 दो है तो 86 c plus a a का भार कैसे निकालो कि जल बहार निकालोगे सर आप बोलोगे सर अगर इसमें से इसको multiply कर दिया नहीं तो c आ जाएगा तो बच्चा मैं sorry minus कर दिया जाए यहां पर minus किया इन दोनों को minus किया कितना आया बच्चा बोल दो 45 55 55 आप बोलोगे सर c आया बच्चा अगर 55 जो c है अगर मैं यहां उसका मान रख दूंगा तो आप बोलोगे सर 55 है c का मान जब आप इसको यहां पर करोगे तो यह हो जाएगा minus में और आपके पास 31 a का अंसर आजाएगा जो कि यह वाला option है जिसने बॉकाल से रखे उसको तो मजा आ रहा होगा कताई सर मजा आ रहा है आप तो कराए जाओ बस कोशन क कराए जाओ यह बोलोगे चलो यह वाला कुशन क्या है साथ से लेकर के 14 मार्च तक ossad दयनिक दैनिक दैनिक तापमान 21.8 था आट मार्च से लेकर के पंदरा मार्च तक वौसत तापमान 22.5 था, साथ मार्च को तापमान 20 था, तो बताए ये क्या होगा, क्या सेम टाइप का उपर वाला कोशन यह है, सेम टाइप का है, जो उपर करवाया था, इसको खुद से सॉल्व कर लेना, बेस्ट मेथड वोई है, जो मैंने बता दी, ओके चलो, ये कोशन मैं आपके भरों से छोड़ता हूँ, करके कमेंट बॉक्स में बताना, देखो, कोशन क्या कह रहा है, किसी धन राशी साधारन से 2.15 2.5 वर्ष में 8% वार्षिक दर्से मिश्र धन, उसी राशी पर 12 वर्ष से 8.5 रवार्षिक दर्से प्राप्त साधारन व्याज कप से 1530, अब आप बोलोगे सर, पता नहीं क्या कह रहा है कोशन, अरे बच्चा कुछ नहीं कह रहा है, ऐसा कोशन मैंने करा रखा है अपनी सीरीज के अंदर, 8% multiply by 2.5, क्या मैंने बोला था, डिरेक्ट एफेक्टिव रेट निकाल सकते हैं आप, डिरेक्ट एफेक्टिव रेट निकालोगे यह आएगी 2%, बोल रहा है कि इसके द्वारा प्राप्त मिश्रधन मिश्रधन का मतलब क्या बच्चा 100% प्लस SI की effective rate होती है आप बोलोगे, हाँ सर, यही होती है SI की effective rate, ठीक है ना तो 120 आ गया अगर अपन 12 को multiply करेंगे 8.5 से, तो यह हमारे पास क्या जाएगा, ब्याज आ जाएगा effective rate वाला, तो करो solve 812, कितना हो जाएगा, 102 102, 102% यहां पर ब्याज आ जाया, यह मिश्रिधन है और यह ब्याज है, यही बोल रहा है कि मिश्रिधन और ब्याज का जो अंतर है वो 1530 है, तो बच्चा percentage में कितना अंतर है, आप बोलोगे सर, 18% का अंतर है 18% की value 1530 के वराबर दे रखी है और जब अपन 1530 को solve करेंगे नौ से divide कर दिया, एक बार नौ से divide किया, एक बार 66, 67, 75, 85, 85 सो हमरा है ऐसा question मैंने करा रखा है जाकर के देख लेना, नहीं देख रहा हो तो ठीक है न, जिसने नहीं देखिये न, बहुत पस्ता होगे तुम देख लेना, ठीक है न, प्लीज जाकर के करो, जिसकी तयारी अच्छी है, मत देखो, कोई देख करने, जिसको लगता है, यह questions नहीं होड़े, जाकर के देखो, वीडियो, कहाँ पर मिलेगी, the exam helper, gk वाले जैनल पर, ठीक है न, वहाँ पर मैं थियोरी पढ़ा रहा हूं, रोज के रोज, चलो, question क्या कह रहा है, अच्छा question है, ऐसा question, यह देखो, अब ऐना, ऐसे question जो है, वो mix करके आते है, CI और SI, मैंने बताया था, कि ऐसा question मैं CI वाले chapter के अंदर डालूँगा, मैंने पढ़ाया नहीं है, CI, यह CI का question है, एक तरीके से, किसी धन राशी में, किसी धन राशी पर 4 वर्ष के लिए, 1.5 दर निकालना है, क्योंकि बच्छा, जब आप मूलधन निकालोगे, तब ही तो इस question को solve कर पाऊगे, चलो, निकालते हैं, 4 multiply by साड़े साथ, 4 multiply by साड़े साथ, क्या मैंने आपको SI में डारेक्ट तरीका नहीं बता रखा, आप जब इसको solve करोगे, इसकी value आईगी 30%, मैंने क्या आपको direct, बच्छा, ये तरीका नहीं बताया, कि इसको 100 से कर देते हैं, जब इसको आप solve करोगे, तो आपके पास कितना आएगा, 10,500, क्या direct बोलो, भोकाल सीरी वालो नहीं करा रखा, आप बोलोगे, सर करा रखा है, आप नहीं ये वाला, पक्का करा रखा है, 10,500 मेरा क्य आया, बच्छा, ऐसा ही आया, अब बच्छा, सबसे पहले एक काम करो, आप इसको 3 साल का बना लो, मैं क्यों बता रहा हूं, समझना, पहले 3 साल का बनाओ, 3 साल का बनाओगे, तो बच्छा, 3 मेतड़ अगर अपन लगाएंगे, तो 1050, 1050, 1050, जिसको 3 मेतड़ आ रहा है, फिर उसके बाद इसके उपर भी 10% मिलेगा, तो इसके परसेंट, 10% मिलेगा, 105, 105 और 105, फिर इसके उपर 10% मिलेगा, तो 10.5, अब बच्छा समझना इस बात को, मैंने 3 वर्ष का क्यों निकलवाया, क्योंकि बच्छा डायरेक्ट आप 1 बटे 5 पर नहीं जा सकते, आप इसक को सौलु करो, एक बच्टे 5 पर, यह 3 साल का ब्याज है, और 3 साल में अपने को सिर्फ चाहिए कितना, भाई मुझे तो आप 1 बच्छ वर्ष का निकाल कर देदेओ, मुझे पूरे 3 साल का नहीं है, तो यह पूरे 3 साल का होता है, यह दूसरे साल का होता है, और यह पहले सा ब्राब्लम कोई प्राब्लम है डाउट किस पर पूछ सकते हो एदर एन आय टी वाई ए वन नाइन नाइण इसके उपर मेरे को 20% दर की 2 साल का ब्याद जो है जब वार्शिक सेयोजित होता है है ना चक्रवती ब्याज का कुछ है जब भी है सेयोजित आता मतलब चक्रवती ब्याज है उसी राशी को 15 % के लिए डिया जब अगन आठ मास के लिए पश्यात सेयोजित करते हैं अब बचा समझना देखो बचा क्या effective rate method आपको पता है आप बोलोगे हा सर पता है CI के अंदर effective rate method अगर आप निकालोगे तो 20% की 2 साल की effective rate होती है 44% जिनको आता है वो समझ लीजे जिनको नहीं आता मैं CI पढ़ाऊंगा जब समझ लेना ठीक है अब 8 वर्ष अगर होता है 8 मास होता है तो बचा क्या 8 मास में convert करने के लिए 12 बटे 8 साल को करेंगे आप बोलोगे सर सही बात कह रहे हो आप 3 साल तो यह हो जाएगा और क्या दर को अपन 8 बटे 12 से करेंगे आप बोलोगे यह भी सही सर कह रहे हो आप 10 तो आप कोशन क्या हो गया 10 परसंट की rate है 3 साल का ब्याज है तो effective rate 3 साल की 10 परसंट की होती है 33.1 परसंट बस यही बोला है बच्चा इन दोनों का अंतर जो है 71744 के बराबर है आप सॉल्व करो आपका अंसर आजाएगा जब हम इसे सॉल्व करेंगे बच्चा तो हमारे पास कितना आएगा अगर यह 33 होता तो 11 आता यह 33 नहीं है इसके लिए अपने को 10.9 लेना पड़ेगा क्या बात को समझ पारे होगा चलो सॉल्व करके देख लेता है कोई दिक्कत नहीं बच्चा कोई दिक्कत नहीं है सॉल्व करके देख लो 109 109 से एक बार 109 से एक बार जब अपन इसको सॉल्व करेंगे तो 4, 14, 14 का 6 हो गया 5 और 65 65, 65, 65, 109 multiply by 6 कितना आएगा 6 बार तो यह आगया 16,000 खतम सॉल्व करो बच्चा वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा है ठीक है ना देखो जब नल A और B जो है एक टंकी को क्रमशा 60 मिनट में 60 मिनट में और X मिनट में भर सकते हैं दोनों एक साथ 20 मिनट तक खोल दिया जाता है और एक को बंद कर दिया जाता है यदि 6 टंकी जो है वो 33 से एक बटे 3 मिनट में भर गई तो बताओ X को कितनी X का मान क्या होगा अब बच्चा समझना यह कोशन मेंने तुमको करा रखा है यह कोशन मेंने तुमको बन जाएगा और बच्चा क्यों जल्दी बन जाएगा बात को समझना अब एक बात बताओ बच्चा यहां पर बी जो है बाद में बी टंकी को भर रहा है तो वो 33 साही एक बटे तीन में भर रहा है तो इसका मतलब सर आप ये बात का ध्यान रखना कि 99% बी की जो एफिशेंसी होगी वो तीन होगी तो आप्शन में चेक कर लो बी की एफिशेंसी अगर तीन बन रही है किसी गी तो 99% वही टिक लगा कर क्या आजाना आपका अंसर हो जाएगा 60, 60 और 62 में अगर LCM लोगा पहला ओप्शन 360, 60 से डिवाइड के 6 और 5 ये नहीं होएगा सर, 3 नहीं बन रहा खतम, 60 और 75, सर ये वाला हो सकता है आप इसका LCM लो, इसका आएगा अपने बास 5 और इसका आएगा 4, ये नहीं हो सकता सर जब मैं 60 और 80 की बात करूँगा तो सर, 60 और 80 का ऑप्शन अगर लोगे तो इसका LCM आएगा 240 और 60 ये 4 और ये 3, सर यहीं वाला अंसर है, टिक लगा करके आगे बढ़ेगा हाउ टू अप्रोच समझ आ रहा है कैसे अप्रोच करेंगे बेसिक से भी करके बता दूंगा पर उसके लिए उतना टाइम नहीं है अपने पास अपने वह कोशन जल्दी स्वाल करना है ठीक है चलो क्या सेम का सेम कोशन करा रखा है फिर बोलोगे इरिटेशन होती है इरिट वर्ष को आधे कारे को चार दिन में कर पाए उतना काम कर पाए और यह है और यह दी आधा काम है तो आप इसको बराबर कर सकते हो ऐसा question मैंने करा रखा है ठीक है शेश कारे शेश कारे का मतलब आधा काम आधा यहां कर लिया तो आधा यहां करवाना पड़ेगा कितना बोला है कितने व्यक्ति को नियुक्त किया जाना है तो बच्चा कितने व्यक्ति और लगाने पड़ेंगे यह तो बोल रहा है कि आपको 10 करमचारी चाहिए पर 5 तो बच्चा पहली काम कर रहे है तो 5 और लगाने पड़ेगे इसका सही आंसर 5 ओके बच्चा क्लियर ऐसा question करा रखा है मैंने ठीक है ना चल नया question बढ़ते हैं कार का कोई चालक 76 km की चाल से कार चला रहा है एक बस का जो उसी दिशा में जा रही है क्या इतनी बात समझ में आती कि उसी दिशा में जाने पर स्पीड रिलेटिव स्पीड जो होती है माइनस हो जाती है इतनी बात किसी को समझ में आती है तो ये कोशन धड़लने से कर लेगा हो अपने से डेड़ सो मीटर की दूरी पर है और 30 सेकंड के पश्याद वो 120 मिनट पीछे हो जाती है बचा अब इस कोशन को समझ ना एक कार वाला समझो एक कार वाला है एक कार वाले ने बिल्कुल टेजी से एक कार वाले ने पीछे से देखा कि डेड़ सो मीटर जो है वो आगे बस खड़ी गई है वो भाई साब अपना एक्सलेटर दबा करके तडाम ले करके चला गया ले करक तब क्या बच्या, कार ने 210 मीटर की दुरी आगे त्य ह्करे लिए आप बोलोगे हां बच्या 210 मीटर जो है, इन्होंने त्ये करी है दूरी, है ना, किते मिनिट में, io 30 मिनिट में, तो बच्या 9 मीटर पर सेकेंड इसकी स्पीड आ गई क्या, आप बोलोगे हा सर 9 मीटर पर सेकिंड दोनों की स्पीड का अंतर है ठीक है ना दोनों की स्पीड का अंतर है जिसको ये चीज समझ में नहीं आती है वो time speed and distance में सीखे ठीक है ठीक है तो ये जो अंतर है ये car और bus का दूरी का और bus का चाल का अंतर है जब अपन इसको convert करेंगे बच्चा तो ये कितना हो जाएगा 9 multiply by meter per second है multiply अगर अपन करेंगे 18 पटे 5 तो ये कितने में convert होएगा आप बोलोगे सर ये convert होगा किलोमीटर पर घंटे में जब इसको multiply करेंगे 9 18 नम्मी 144 नहीं 144 नहीं 162 divided by 5 जब इसको solve करेंगे तो 35 35 तीन बार 15 15 और 12 12 को solve करेंगे अप 25 से दो बार 2.25 मतलब 4 2.25 मतलब 32.4 अब 32.4 बचा कार और कार माइनस बस की जो दूरी है वो 32.4 है क्या कार की speed दे रखे आप बोलोगे सर दे रखी है यहां पर अगर इसको यहां पर लाएंगे तो 32.4 माइनस करेंगे और यहां पर बस को यहां लियाएंगे तो बस की direct 43.2 जो की यह 43.6 जो की यह सही हैं जिसको ने पढ़ रखा है उसको समझ में आएगा जिसने नहीं पढ़ रखा मैंने कोशिश करिए अगर आपका basic concept क्लियर नहीं है तो मिया basic पढ़ाने तो बैठा नहीं है ठीक है ना last question आपका है इस question को हम करेंगे जल्दी से solve और session को करें एक नाव धारा की दिशा में 10 km की दूरी 60 मिनट में तै करती है बचा धारा की दिशा में मतलब क्या a plus b हो जाएगा क्या आप बलोगे हां sir a plus b हो जाएगा a plus b का मतलब धारा प्लस नाव दोनों की चाल add कर दी है तो 10 km 30 मिनट में करता है इसका मतलब यहां पर घंटों में convert पलट करना पड़ेगा इसको यहां पर यह पलट करके उपपर चला जाएगा और यह हमरे पास हो जाएगा 20 किलोमीटर परार दोनों जुड़ करके आ रहे हैं शांत जल में नाओ की चाल कितनी 18 है शांत जल का मतलब होता है बच्चा वहां पर धारा जुड़ी भी नहीं है तो क्लास अगर पसंद आई हो तो आप इसको लाइक कर देना शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ आपको बताए धी एक्जाम हेलपर जी के जो है हमारा टेलीग्राम का ग्रूप है इसमें अपन पीडियेफ वगरा देख करके मतब डालते रहते हैं धी एक्जाम हेलपर जो ह 6.6 के सस्क्राइबर हो चुके हैं इसके अंदर जो कि अपने आप में बहुत अच्छी बात है आई होप आपको वीडियो पसंद आए अगवार थेंक्स फॉर वाचिंग बाई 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 माई गोलकपा दी एक्जाम हेलपर जी के ये वाला चैनल है ठीक है न बाई बाई